Hello, welcome to this video tutorial. आज के इस वीडियो में हम किसी data set को चार तरीके से transpose करना सीखेंगे। तो देखिए, हमारे पास छोटा सा data set है और इस data set को हम इस वीडियो में चार तरीके से transpose करना सीखेंगे। <clears throat> सबसे पहला मेथड हमारा पेस्ट स्पेशल मेथड रहेगा। तो उसमें हम क्या करेंगे, इस data set को हम कॉपी करेंगे और उस सेल को सिलेक्ट करेंगे जहाँ पे इस data set को हमने transpose करना है। तो data set को कॉपी किया, इस सेल को सिलेक्ट किया और यहाँ पे राइट क्लिक किया माउस से, यहाँ पे पेस्ट स्पेशल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक किया और यहाँ पे देखिए हमारे पास transpose का ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है। इस चेक बॉक्स पे हमने टिक किया और ओके प्रेस किया। तो देखिए हमारा डेटा यहाँ पे जो यहाँ पे वर्टिकल शो हो रहा था वो यहाँ पे हॉरिजॉन्टली आ गया। जो हमारी कॉलम्स में वैल्यू थी ए और बी में, वो इतनी रो में आ गए, दो रो में हमारी दो कॉलम्स की वैल्यू दो रो में आ गई। ठीक है, तो डेटा हमारा transpose हो गया। अब हम ये चेक करना है कि इस डेटा की जो <clears throat> वैल्यूज है वो डायनामिकली चेंज हो रही है या स्टैटिक है। स्टैटिक का मतलब जो वैल्यू हम अपने बेस data set में चेंज करेंगे वो नए data set में जो हमारा डेटा transpose हुआ है उसमें चेंजेस हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ पे हमने अमित की वैल्यू चेंज की तो देखिए अमित की वैल्यू यहाँ पे चेंज नहीं हुई। ठीक है, तो हमारा data set यहाँ पे इस मेथड से स्टैटिकली चेंज हो रहा है, स्टैटिकली transpose हो रहा है, डायनामिकली नहीं हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसको डिलीट करेंगे और फर्स्ट मेथड था हमारा ये। सेकंड मेथड हम एक Excel का <clears throat> transpose का एक फंक्शन है, इसको यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो इस फंक्शन को हम कैसे यूज़ करते हैं, transpose, और यहाँ पे देखिए अरे अरे की जगह में इस data set को सिलेक्ट कर देंगे। इसको हम ब्रैकेट क्लोज किया और एंटर प्रेस किया तो देखिए हमारे पास यहाँ पे एक एरर वैल्यू आ गई। इस एरर वैल्यू को हम यहाँ पे अगर F2 करेंगे, ठीक है, तो ये देखिए हमारा data set बता रहा है कि इस data set को हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। यहाँ पे हमने क्या करना है, कीबोर्ड से F9 press करना है। तो देखिए हमारा जितने भी data set के अंदर जितनी वैल्यूज थी यहाँ पे सारी की सारी वैल्यूज यहाँ पे शो हो रही। एक सेल के अंदर इतनी वैल्यूज एडजस्ट नहीं हो सकती हैं, इसलिए हमें इसको एक स्पेस देना होगा। <clears throat> जितना स्पेस हमारा यहाँ पे है, जैसे दो कॉलम्स हैं तो दो कॉलम्स की जगह हमें दो रो सेलेक्ट करनी है और एट हमारे पास रोज है, एट रोज की जगह हमें एट कॉलम सेलेक्ट करने हैं। तो हम इसको करेंगे, दो रो को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से एट कॉलम सेलेक्ट करने हैं, one two three four five six seven eight, ये आठ कॉलम हमारे सेलेक्ट हो गए हैं। यहाँ पे जो हमारे सिलेक्टेड सेल है, यहाँ पे हमने इज इक्वल टू और transpose का फंक्शन यहाँ पे यूज़ करना है। यहाँ पे देखिए इस data set को हम ड्रैग करेंगे पूरा, यहाँ पे इसको ब्रैकेट क्लोज करेंगे और कंट्रोल शिफ्ट एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए हमारा data set पूरा यहाँ पे transpose हो गया।
अब ये चेक करना है कि जो वैल्यू हमने यहाँ पे शो हो रही है वो डायनामिकली चेंज हो रही है या नहीं हो रही है। तो ठीक है, सपोज कर लीजिए अमित की वैल्यू हम यहाँ 350 से 150 लेके आएंगे, 151, तो देखिए हमारी वैल्यू यहाँ पे चेंज हो रही है। मतलब जो डेटा सेट जो कन्वर्ट हो रहा है transpose में वो डायनामिकली चेंज हो रहा है। ठीक है, इसमें दिक्कत क्या आती है इस मेथड में कि जैसे हमारे पास कभी कभार डेटा सेट बड़ा होता है तो वहाँ पे दिक्कत हो सकती है काउंट करने में कि कितनी रोज है कितनी कॉलम्स है, तो थोड़ा सा लिटिल बिट डिफ़िकल्ट हो सकता है। तो ये हमारा सेकंड मेथड है। हमारा एक थर्ड मेथड पे चलते हैं। थर्ड मेथड एक Paste Link का ऑप्शन है, देखते हैं कैसे करते हैं। तो इस डेटा सेट को हम पहले कॉपी करेंगे और पेस्ट स्पेशल मेथड में हमने सबसे पहले यूज किया था transpose को, तो उसी मेथड में एक Paste Link Option भी आता है। यहाँ पे हमने सेलेक्ट किया और डेटा सेट को यहाँ पे हमने पेस्ट किया। यहाँ पे देखिए यहाँ पे Paste Link का एक ऑप्शन आपको विजिबल हो रहा है। अगर यहाँ पे पेस्ट में ऑल सिलेक्टेड है, ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट है, अगर किसी दूसरे ऑप्शन को आपने सिलेक्ट किया तो ये देखिए हाईलाइट हो हट जाएगा। ऑल सिलेक्ट है तो यहाँ पे ये विजिबल हो जाएगा। ठीक है, Paste Link का मतलब जो डेटा हमने कॉपी किया है उसके लिंक यहाँ पे पेस्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो इस डेटा सेट के सारे लिंक यहाँ पे पेस्ट हो गए। ये डेटा transpose तो नहीं हुआ, लेकिन इसके लिंक देखिए आप जिस भी सेल पे क्लिक करेंगे उसका जो है लिंक यहाँ पे शो हो रहा है। ठीक है, हम क्या करेंगे, इस is equal to को, इस डेटा सेट को सिलेक्ट कर देंगे और यहाँ पे जो is equal to को साइन है इसको किसी दूसरे कैरेक्टर्स पे चेंज कर देंगे। हमने इसको कंट्रोल एच प्रेस किया कीबोर्ड शॉर्टकट से और जो is equal to का साइन है उसको हैश से बदल दिया, हैश से बदल दिया या एट द रेट से बदल दिया, किसी से बदल दिया। हमने is equal to के साइन को हैश से बदल दिया, रिप्लेस ऑल, सारा डेटा हमारा, सारे जो <clears throat> यहाँ पे सेल के जो रेफर थे सब चेंज हो गए। ठीक है, सब के आगे is equal to के आगे हैश साइन डिस्प्ले हो रहा है। ठीक है, अब हम इसको कॉपी करेंगे। ठीक है, कॉपी कंट्रोल सी से कॉपी हो गया और यहाँ पे जाके <clears throat> राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे पेस्ट स्पेशल का ऑप्शन है और यहाँ पे देखिए transpose, जो सबसे पहले मेथड हमने किया था transpose, इस पर ओके प्रेस करेंगे तो हमारा डेटा सेट इस तरह से विजिबल होगा। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको पुराने फॉर्मेट में चेंज कर देंगे। पुराने फॉर्मेट में मतलब जो हमारे यहाँ पे हैश का सिंबल है उसको हम is equal to के साइन से चेंज कर देंगे। हम यहाँ पे प्रेस करेंगे कंट्रोल एच और यहाँ पे हम हैश को हैश के साथ is equal to को is equal to hash को हमने is equal to में कन्वर्ट कर देंगे। तो इसको रिप्लेस करेंगे तो रिप्लेस ऑल का बटन प्रेस करेंगे तो ये देखिए हमारा पूरा डेटा सेट यहाँ पे कन्वर्ट हो गया है transpose में। यहाँ पे अगर इस, इस वैल्यू को हम यहाँ पे डिलीट कर देते हैं, यहाँ पे हमने अगर यहाँ पे किसी भी वैल्यू को हमने यहाँ पे चेंज किया है तो देखिए ऑटोमेटिकली वो वैल्यू यहाँ पे भी चेंज हो जाएगी। <clears throat> ये हमारा थर्ड मेथड है। इसके बाद एक और मेथड है, वो मेथड सबसे ईजीएस्ट मेथड है, ठीक है। सिंपल सा कंसेप्ट है transpose का। transpose का देखिए हमारे पास यहाँ पे जो वर्टिकल में वैल्यूज होती है वो हमें हॉरिजॉन्टली यहाँ पे प्रिंट करनी है। तो जैसे हमारे पास नेम है यहाँ पे, तो हमें नेम नेम और सेल्स दो कॉलम में है, इन दोनों वैल्यूज़ को दो रो में हमें शिफ्ट करना है। तो हमारे पास जो वैल्यू हम चाहते हैं वो, वो ये चाहते हैं कि यहाँ पे हमारा नाम की वैल्यू आ जाए और यहाँ पे हमारे सेल की वैल्यू आ जाए इज इक्वल टू सेल। और इस data set को हम राइट को ड्रैग करेंगे। जैसे हम इसको ड्रैग करने से नीचे अमित है, फिर नमित है, इस तरह से नाम आ रहे हैं, इसी तरह इसी तरीके से इसको हम नीचे ड्रैग करेंगे। तो यही हम चाहते हैं कि इसको ऐसे राइट साइड को ड्रैग करेंगे तो हमारे नाम ऑटोमेटिकली यहाँ पे ड्रैग होते जाएंगे। तो इस दोनों को सिलेक्ट करेंगे और राइट साइड को अगर ड्रैग करेंगे तो देखिए हमारे पास जो वैल्यूज है वो करेक्ट नहीं आ रही, इनकरेक्ट वैल्यूज आ रही है, ठीक है। तो फिलहाल इसको हम डिलीट करते हैं और यहाँ पे सिंपल सा कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर कर देंगे। यहाँ पे जो नेम की, जो नेम वाले सेल की वैल्यू है ए वन है और सेल की वैल्यू है बी वन। इस सेल का रेफरेंस हो गया बी वन हो गया। इन दोनों को हम राइट साइड को ड्रैग करेंगे, लेकिन उससे पहले इनके आगे एक टेम्परेरी इनिशियल मैं ऐड करूँगा यहाँ पे एन एस। इस इनिशियल को बाद में हम कन्वर्ट चेंज कर देंगे, डिलीट कर देंगे, रिमूव कर देंगे, ठीक है। तो हमने इनके आगे एक टेम्परेरी इनिशियल ऐड किया है और इसको काउंट करना है कि कितने हमारे पास रोज हैं, कितने कॉलम्स हैं। तो हमारे पास दो कॉलम्स हैं, दो कॉलम्स के लिए हमने दो रोज सेलेक्ट कर लिए और यहाँ पे एट हमारे पास रोज हैं। तो एट रोज के लिए हमें एट कॉलम सेलेक्ट करने हैं। इसको राइट को ड्रैग करेंगे तो ए एट तक जो है हम यहाँ पे data set अपना छोड़ देंगे। तो ये देखिए हमारा data set यहाँ पे <clears throat> ड्रैग हो गया है। अब जैसे हमने पहले ही बताया कि हम जो इनिशियल हमने टेम्परेरी इनिशियल यहाँ पे ऐड किया है एन एस का, इसको हम रिमूव कर देंगे। कंट्रोल एच प्रेस करेंगे और यहाँ पे एन एस को रिमूव करेंगे इज इक्वल टू के साइन से। तो यहाँ पे हमने रिप्लेस ऑल के बटन को प्रेस करना है। तो देखिए हमारा पूरा का पूरा data set यहाँ पे कन्वर्ट हो गया transpose में। अब सपोज कर लीजिए कि यहाँ पे वैल्यू हम चेंज करते हैं, ठीक है। सपोज कर लीजिए वैल्यू यहाँ पे चेंज करते हैं तो पूरा का पूरा जो है हमारा यहाँ पे जो data set है वो डायनामिकली चेंज हुआ है। आप कहीं भी वैल्यू अगर बेस जो ओरिजिनल data set हमारा है उस पर अगर चेंज करेंगे तो हमारा जो चेंज है वो हमारे transpose वाले data set में भी शो होगा। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगली बार किसी दूसरी वीडियो में। Thanks for watching.